हेलो फ्रेंज चलिए हम आपको आज एक और नई जायन की लड़ो पलजी के लिए द्रेस बताएंगे जिसके लिए यहाँ पर मैंने दो कलल ले लिए हैं आप अपनी पसंद का कोई भी कलल ले ले और मैंने टेन नमबर शलाही ली हुई है तो यह मैं आपको बहुत ईजी तरी करतें पसे there नई जायन का पहुद्चों बतांगी जो बनाने में बिल्कुल आसान है जो म म alreadyणहां को बताने जा रहे है वह तीन से चाहर नमबर लो पलजी के लिए हम बता रहे हैं तो चलिए हम बहुत ईजी तरे कि अरप बहुत ही आसान तरीके से अपको बताएंगे वीड आप अपनी पसंद में कोई बीकलर लेकर यहां पे इस तरह से फंद डाल लेजा जो भी आपको पसंद में आप उस खरो मझेल को लगा सकती है यहां पर इस तरह एक कि यह दे पर यहां पर ने Keys तरह एक ordered he तो जो हम तीन नंबर के लिए बता रहे हैं आपको वह चार को भी आराम से आ जाएगी यह देखिए तो मैं डाल लेती हूं देखिए फ्रेंस मैंने यहां पर 20 फंदे ले लिए हैं और 20 फंदे डालके मैं इस तरह से यह उल्टा सीधा भी यहां पर आप बौडल लगा सकते है पर मैं 2 इसाँ बनाओंगी यह देखिए पहुंचू की तरह हम इसको बनाइगे तो यहांपे मैं 2 इसाँ बनाओंगी तो अपिए बना के कंपलीट करूंगी आप लड़ा सीधा फंदा इस तरह से भी यहांपे बौडल म बना सकती है तो इस तरह का मैंने जैकिट की तरह मैंने अपनी चैनल में भी डाला हुआ है वो खुला है आगे से मैं इसको बंद बता रही हूं आपको दोनों तरफ से बंद करके तो चलिए हम दो सलाईया बना के कंप्लेट करते हैं तो देखिए यहां पर दो सलाईया हमने बना ली है तो सलाईया यहां पर फंदे डालके हमने उल्टा उल्टा बॉर्डर बना लिया है आप यहां पर बॉर्डर की तरह एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा इस तरह से भी आप बना सकते हैं तो देखिए यहाँ पर मैं अपना blue color लगाऊंगी अब यह रेखिए इस तरह से तो आपको जो भी color पसंद है आप उस color से इसको बनाए बनाना आपने उसी तरह से है तो देखे मैंने उल्टी चलाई पर ब्लू कलर को लगा दिया है तो यह मैं बना लेती हूँ और सीधी पर आपको फिर शे दिखा देती हूँ कि फ्रेंस हमने उल्टी तरफ से ब्लू कलर अपना लगा दिया है इसके बाद हम क्या करेंगे यहां पर पहला फंदा उतारेंगे और धागा अपनी तरफ कर लेंगे तो यहां पर दो और यह तीन चार पांच छे साथ आठ नौ नौ फंदे मैंने बना लिये हैं दो फंदों प अपनी तरफ से धागा हमने जाली इस तरह से बनानी है कि देखिए ठीट्ट्फ ऑपनि तरह दीदों बंच रो साथ साफ यह तो और यह दो 9 दूर उसलिवे फंदों और खाना प्रसे। इसके बाद हम अपना ब्लो कलर ही लगाएंगे इसमें तो शलिए उल्टी शलाई को बनाते हैं सीधी पर फिर से दिखा देते हैं से आ गई हूं सीधी शलाई पर सीधी शलाई पर पहला फंदा उतार लेंगे धागा आपनी तरब करके इस तरह से इसको 9 फंदे हमने बनाए थे इस बार हम 10 फंदे बनाएंगे जो बढ़ चुका है उसको भी हम बना लेंगे तो देखे ये 9 फंदे हमने बुलने हैं और जो बढ़ चुका है 10 मा फंदा वे भी हम उल्टा ही बना लेंगे तो दस फंदे बन चुके हैं और यहाँ पर इसी फंदे पर हम जाली इस तरह से बनाएंगे फिर दाग आपनी तरफ करेंगे और जो बड़ा हुआ फंदा इस साइड भी हम उसको उल्टा बनाएंगे तो बीच में इसी तरह से हम जाली बनाते हुए जाएंगे और जो बड़ते हुए फंदे जाएंगे उनको हम उल्टा बनाते हुए जाएंगे अब यह देखिए अपना फ्रोजी कलर ही वापिस लगा देते हैं यह देखिए इस तरह से चार सलाईयां यहाँ पे हो चुकी हैं दो सलाई बाउडर दो सलाईयों पे बलू कलर की पे जाली बना लिए है तो यहाँ पे हम पांचमी सलाई को बना रहे हैं छे सलाईयां यहाँ पे बना लेते हैं इसी तरह से इसके बाद आपको फिर दिखाती है तो हमने फिर से देखी पहला फंदा उतार लेंगे और यहां पर ग्यार फंदे बनाएंगे दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस और यह दिखे ग्यारा अब हमने क्या करना है फिर से हम जाली इसी तरह से बनाएंगे यह देखिए और ग्यारे फंदे इस साइड के भूल लेंगे तो चलिए भूल लेते हैं फिर दिखाते हैं आपको देखी प्रेंच, यहां पर छे सलाईयां बन चुकी हैं यह देखी और चार हमने जाली बना ली है यानि कि देखी बुल जाली इससे टो यहां से दो ही रिखाते हैं यहांपर चार जाली ही हम बना चुके हैं और तो सलाईयां मैंने यह बडर बनाया चुकी है अब इसके बाद्र हम क्या करेंगे यहां पे आपना वाजू के लिए फंदे खटाते हैं यह देखी इस तरह है एक सलाइया फिरोजी, बनाने के बादIch लगा दिया है आप यहां पे फंदे हटाएंगे एक हम के लिए मैं दो और यह की तीन और यह की चार और यह पांच पांच फंदे मैं ने बाजू के लिए हटा दिये हैं इसके बाद मैं यहां पर उसी तरह से बना लेती हूं तो यहांपर चार फंदे बन चुके है 5 6 7 और यह 8 और इस फंदे को मैं यहां पर सीधा बनाऊंगी जाली हमने नहीं डाल ली है दो सलाईयों पर मैं इसको सीधा बना लेती हूं यह देखिए अब इस साइट के भी 1 2 3 4 5 6 7 यह रेखिए 2 4 5 8 और यह रेखिए 9 तो 5 फंदे हम इस साइट के भी घटाएंगे बाजू के लिए उसी तरह से जिस तरह से यह घटाएं हैं तो देखिए यहां पर 5 फंदे घटा देती हूं इस तरह से 1 2 3 4 और यह 5 फंदा इस धागे को कट करके इसी में से निकालेंगे कि यहां पर मैं धागे को कट करनी हूं और इस फंदे से मैं इस तरह से निकाल दूँगी यह देखिए तो यहां पर 5 फंदे घट चुके हैं और इस साइड भी तो यहां पर मैंने जाली नहीं डाली है इसी तरह से मैंने यह सीधा फंदा बनाया है जाली वाला और बाकी के फंदे उल्टे-उल्टे बुल लिए हैं इसके बाद हम यहीं से अपना वापिस ब्लो कलर कोई ही लगा देंगे यह रेखिए इस तरह से तो यह दो सलाईया मैं बिना जालियों के इनको मैं इसी तरह से बना लूँंगी तो आप यह रेखिए तो चलिए यह ब्लू कलर की एक सलाईय और इसी तरह से बना लेते हैं यहां पर जाली नहीं डालेंगे हम जाली वाले फंदे को सीधा बनाएंगे बाकी के फंदे उल्टे बना लेंगे किये इस तरह ऐसे दोनों तरफ से वाजू घठ चुकी है तो बना लेती हूँ इस तलाई को भी बिना जाली के इसके बाद हम अपना फिर से जाली बनाएंगे जाली वाले फंदे पर ही जाली बनाएंगे बिल्कुल इजी है तो देखे मैं फिर से यहां पर जाली बनाना शुरू कर दी हूँ पहτεं मीलते हों को यहां पर में नेचे आट कि जाली बनाकन है ऑन को आट कि देखेंआ एक जान पर दिखाते हैं आप panaaj बनाते हुए जाएंगे खाली और यह देखिए जो बढ़ चुका है फंदा उसको हम उसी तरह से उल्टा-उल्टा बुनते हुए जाएंगे तो बना लेती हूं इसको यह देखिए तो देखिए फ्रेंज यहाँ पर मैंने बाजू घटाने के बाद इतना इसको बना लिया है तो देखिए किस तरह से हमने सलाईएं यहाँ पर बना ली हैं बाजू घटाने के बाद एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यार, बारे बारे सलाईयां पूरी complete कर ली है यह देखिए यानि कि बाजू घटाने के बाद बारे सलाईयां मैंने बना ली है और बारे ही मैंने यहाँ पे जालियां बनाई हुई है इसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ पे अपना फ्रोजी कलर लगाएंगे तो सबी फंदों में हम किसी भी तरह से आप यहाँ पे कमूरा बना सकती है यह देखिए तो यहाँ पे मैं एक सलाई बना लेती हूँ और दूसरी सलाई पे आपको किस तरह से मुझे फंदे घटाने हैं वो मुझे आपको बताना है तो इसको मैं एक सलाई बना लेती हूँ यहाँ पे और जाली नहीं डालूँगी बीच में इसी तरह से इसको पूरा बना के कम्प्लेट कर लेती हूँ तो देखिए फ्रेंस यहाँ पे एक सलाई पूरी यह हो चुकी है यहाँ पे मैंने जाली नहीं डाली है इसी तरह से पूरा सलाई को उल्टा बना लिया है अब इधर की साइड हम किसी भी तरह से आप यहाँ पे फंदे घटा दे चाहे आप इसी तरह से नॉर्मल फंदे घटा दे अगर कोई डिजाई ना आ या कंगूरा बनाना चाहते हैं तो देखिए यहाँ पर इस तरह से मैं बनाऊंगी एक बनाया, दो बनाये और यह तीसरा बना लिया और तीसरे फंदे के बाद हम एक घटाया और यह दो घटाये इस तरह से एक बनाया, दो, तीन एक ही फंदे को मैंने तीन बार बना लिया है चैन की तरह जिस तरह से हम क्रोशा से बनाते हैं उसी तरह से तो मैं आपको नीडल से ही बता रही हूँ और तीन बार एक फंदे को बनाने के बाद हम यहां वापिस सलाई में डालके इसको इस तरह से घटाएंगे एक फंदा घटा दिया और दूसरा फंदा फिर हम यही करेंगे एक बनाया दो बना लिए और तीन तीन फंदे बनाने के बाद एक ही फंदे को तीन बार बुनने के बाद यहाँ पर नेडल में डालेंगे और इसको इस तरह से घटा देंगे तो इसी तरह से सारे फंदे घटा लेते हैं इसके बाद आपको दिखाते हैं फिर से तो देखे फ्रेंच यहां पर हमारा यह एक पार्ट बनके कम्प्लीट है यह देखे सारे फंदे इस तरह से हमने घटा दियें तीन बार एक फंदे को बुना है और दो फंदे यहां पर बीच में घटाए हुए हैं इस तरह से हमने एक पार्ट बनाके कम्प्लीट कर लिया है इसी तरह का मैं यहां पर दूसरा पार्ट भी बना लेती हू और इसके बाद आपको फिर दिखाती है सेम इसी तरह से बनाना है जिस तरह से मैंने इसको बनाया है उसी तरह से तो देखे फ्रेंच यहाँ पे दूसरा पार्ट भी बनके complete है उसी तरह से हमने बना लिया है जिस तरह से इसको बनाया है तो देखिए अब यहाँ पे हम क्या करेंगे यहाँ पे हम सिलाई करेंगे इसकी तो किसी भी तरह से यह देखिए यहाँ पे इस तरह से हम दोनों पाटों को रखेंगे यह देखिए बिल्कुल आसान तरीके से दोनों पाट को फोल्ड कर लिया है और इस साइड भी उल्टा है और इस साइड भी उल्टा है अब सबसे पहले हम यहाँ पे मुद्डे सिलेंगे यह देखिए कोई भी कलर का दागा लेके सुई में डाल लिया है इसको और यहाँ पे हम सिलाई कर लेते हैं तो देखिए हम यहाँ पे सिलाई करेंगे इस तरह से हर चैन से निकालते हुए हम इसको दोनों मुड्डों को सिल लेंगे सबसे पहले हम यहाँ पे सिलाई कर लेते हैं और बाजू को छोड़ते हुए हम दूसरा भी हम इसी तरह से सिलेंगे दूसरी तरप का भी यह देखिए तो यहाँ पे इसको सिल के हम नोट लगा देते हैं और दूसरी साइट का भी यह हम सिल लेते हैं फिर इसके बाद आपको यहाँ की सिलाई बताएंगे बाजू को छोड़ते हुए हम यहाँ की सिलाई करेंगे तो देखिए यहाँ पे मैंने दौनों मुड़ों को सिल लिया है अब हम क्या करेंगे यहाँ पर यह देखिए हम इस बाजू को छोड़ते हुए हम यहाँ पे सिलाई करेंगे इस तरह से और दोनों तरफ हमने इसी तरह से सिल लेना है इसको कि यह देखिए बाजु मैंने छोड़ दी है यह देखिए और हम इसको हर चैन से निकालते भी दोनों तरफ सिलाई कर लेते हैं कि और इसके बाद आपको कि फिर से दिखाएंगे तो चलिए सिल लेते हैं कि यह देखिए अब दूसरी तरफ इसी तरह से शिल लेते हूं यह देखिए यह सिल चुका है पूरा कि देखिए फ्रेंश मैंने यहां पर इसको दौनों तरफ से सिल लिया है यहां से बाजु को छोड़ते हुए यह देखिए और यह उल्टा है इसको मैं सीदह कर लेती हूं यह देखिए बाजुओं के साथ इस तरह से तो बहुत इजी तरीके से और बहुत आसान तरीके से तेन से चार नंबर लड़ू को पाल जी के लिए ब्यूटिफुल सा यह देखिए इस तरह से यह कंप्लीट है यह देखिए बहुत ही सुन्दर लग रहा है तो देखिए अज्छे से बन के कंप्लीट है यह रेखिए और पहनाने के बाद抓 xu – लगाएगा इस तरह से ड़ह पहनाने की तरह से ए 1 ओसके आएगा तुदि कि यहां पे आप कोई भी बटम वगेरा या इस्ट्रोण वगे डेखुष और बीच में आप कोई भी कलर के सुह जा की मतश्यी तरह से मोती लगा सकते हैं यहां पर यह हर जाली पर इस तरह से एक-एक सलाई की दूरी पर इस तरह से तो देखिए फ्रेंज आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसे जरूर लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके जरूर बताएं यह हमारा ब्यूट्यूपल सा पहुंचिव आपको कैसा लगा तो चलिए मिलते एंगली वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई